तो मैं शायद तुम लोगों को बता चुकी हूँ कि मैं अभी कॉलेज में हूँ और आज की स्टोरी मैं फुल्ली एनिमेटेड नहीं बनाना चाहती थी। हाय मेरी काम चोरी। वाह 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 what a basic way to start a video. मैं तो ऐसे ही स्टार्ट करूंगी क्योंकि मेरा दिमाग मर चुका है और इससे अच्छा आइडिया मेरे दिमाग में आ नहीं रहा। अच्छा तो तुमने बंक, तड़ी वड़ी इन सब का नाम तो सुना ही होगा। मैंने बहुत मारी है, स्कूल टाइम में नहीं कॉलेज टाइम में। स्कूल टाइम में तो चांस ही नहीं मिला और ना ही ऐसे फ्रेंड्स थे कि मैं जिनके साथ तड़ी मारूं। So it was a normal day जिसमें सड़ी सी शकल के टीचर्स आ रहे थे और सड़ा सा सब्जेक्ट पढ़ा के जा रहे थे। मतलब तुम ही सोचो यार, अगर कॉलेज वाले हैंडसम टीचर्स रख लेंगे तो क्या ही बिगड़ जाएगा उन लोगों का। अगर हमारे कॉलेज में हैंडसम टीचर्स होते ना तो इतना फोकस करती मैं पढ़ाई पे, हर सब्जेक्ट में टॉप करती। बट ना ना ना, हमारे कॉलेज में ऐसा नहीं है। आई थिंक किसी के कॉलेज में नहीं होता है। तो उस बोरिंग डे में मेरी फ्रेंड ने एक उम्मीद की किरण जगाई कि चलो कहीं चलते हैं।
हैं, कहाँ जाएंगे? सिटी से बाहर है अपना कॉलेज, और अपन तो वैसे भी कॉलेज बस से आते हैं। जिज्जी ओ जिज्जी, गाड़ी से कुछ लेना देना है तुम्हारा जो बोल रही हो कहीं चलते हैं?
हाँ तो हम जाने वाले छह थे और गाड़ी हमारे पास एक ही थी, तो एक गाड़ी हमने किसी से उधार ले ली। तो जाने का बंदोबस्त हो गया, लेकिन हमें ज्यादा दूर भी नहीं जाना है क्योंकि कॉलेज की छुट्टी होने वाली थी। और छुट्टी होने पर सारी बसेस निकल जाती है और ये लड़कियां दूसरे शहर से आती है। मतलब तुम ही सोचो कितनी जल्दी प्लान बनाए ना हमारे दिमाग में बंक का। ऐसा नहीं दूसरे दिन मार ले, उसी दिन हमें मारना है बंक क्योंकि हम तो पगले हैं। सो आफ्टर लॉट्स ऑफ माथापच्ची वी हैव डिसाइडेड कि हम कॉलेज के पीछे वाली पहाड़ी पे जाएंगे। यस, हमारे कॉलेज के आसपास थोड़े बहुत पहाड़ है, वो कश्मीर वाले पहाड़ नहीं, वो हमारी किस्मत में कहा सिटी वाले पहाड़ होते शायद सब सिटी के बाहर थोड़े बहुत हैं। और हमने ऐसा सुना था कि हमारे कॉलेज के पीछे जो पहाड़ है वहाँ पर एक छुपी हुई गुफा है जो कि दूसरे शहर के किसी महल से मिलती है। एंड हाँ, उस पहाड़ में एक छोटा सा तालाब भी है जो कि बहुत सुंदर है, एकदम क्लियर पानी है उसका, एकदम और पार दिख जाता है नीचे तक। तो हम वहाँ जा रहे थे और बहुत कम लोगों को पता है उसके बारे में। एंड वी हैव डिसाइडेड कि आज तो हम ये गुफा ढूंढ ही लेंगे। सो हम टहलते टहलते धक्का मुक्की करते उस पहाड़ पर पहुंच गए। बट हमने ये तो सोचा ही नहीं कि हम जंगल पे जा रहे हैं, पार्किंग कहाँ करेंगे, हम दूसरे की गाड़ी लेकर आए, कहीं चोरी हो गई तो। और हाँ, उस एरिया में चोरी बहुत होती है। मेरे भाई ने बताया था कि दो तीन जनों की गाड़ियां चोरी हो गई थी उस पहाड़ से। सो हमने बहुत ढूंढा एंड हमें एक जगह मिली। वो जगह पूरी दीवार से बाउंड्री करी हुई थी और वहां पर कुछ भगवान जी के सिंबल्स बने हुए थे। तो आई थॉट कि ये मंदिर है। अरे मंदिर है मंदिर है, यहाँ से कौन ही चोरी करेगा, गाड़ी खड़ी कर दो यहाँ पे। सो हम लोगों ने वहां पर गाड़ी खड़ी कर दी, पर जब हमने गेट के अंदर देखा वो मंदिर नहीं था, वो शमशान घाट था। अरे ये तो शमशान घाट है, यहाँ अंदर गाड़ी खड़ी कर दे, यहाँ से तो हंड्रेड परसेंट चोरी नहीं होगी। पागल है क्या तू, यहाँ बाहर गाड़ी खड़ी करने में मेरी फटा रही है, तू अंदर गाड़ी खड़ी करने की बात कर रही है।
बहन कृष्णा के अंदर कुछ भरा गया है, इससे दूर रह।
हट, कुछ भी। वेल, मेरे स्कूल के पास में एक शमशान घाट था और हमारे स्कूल में गाड़ी ले जाना अलाउ नहीं था, तो मोस्टली बच्चे वहीं पर गाड़ी खड़ी करते थे। तो मैंने इन लोगों को भी बोल दिया कि अंदर गाड़ी खड़ी कर दो, बट अब मेरे ऊपर शक किया जा रहा है। अरे मेरे अंदर कुछ नहीं घुसा है, हनुमान चालीसा बोलूं क्या? साले उन यकीन ही नहीं कर रहे थे कि मेरे अंदर कुछ नहीं है। अब तो तुझे मंदिर लेके जाएंगे तभी यकीन होगा हमें। वेल, उस पहाड़ के टॉप पर एक मंदिर भी था जिसके पास में ही वो गुफा है। सो हमने पहाड़ चढ़ना चालू किया और मैं सबसे आखिरी में चल रही थी।
और जैसे कि मैंने बताया था कि उस पहाड़ के उधर एक तालाब भी था, वो तालाब हमें दिखा। एंड उस तालाब में लड़के लोग नहा रहे थे। और हम सब बहुत शरीफ घर से बिलोंग करते। तुम्हें क्या लगता है हम लोग उन लोगों को देखेंगे? अबे अबे वो वाला कितना मस्त है। किधर किधर? <laughs> हमने नहीं देखा, वो तो आंखें हैं शरीर पर तो दिख ही जाएगा, बाकी हमने जानबूझ के नहीं देखा। एंड हाँ, उस पहाड़ पर हमें कुछ कपल्स भी मिले थे, आधे तो हमारे ही कॉलेज के थे। वेल वो जगह बहुत सुंदर थी और बहुत शांति मिल रही थी वहाँ पे। मन तो कर रहा था कि यहीं पे बिस्तर ले आऊँ और सो जाऊँ। एक आलसी इंसान के दिमाग में और क्या ही ख्याल आएगा। सो हम उस पहाड़ पर तो पहुंच गए और अब हमें वो गुफा ढूंढनी थी, बट उससे पहले मुझे मंदिर जाना था क्योंकि I want to prove something. और उस मंदिर तरफ हम जा ही रहे थे तभी हमें किसी ने रोक दिया।
बच्चों तुम आगे नहीं जा सकते, वापस चले जाओ।
क्यों अंकल, हमें तो मंदिर जाना है, कुछ गलत काम थोड़ी ना कर रहे हैं हम।
नहीं, तुम लोग आगे नहीं जा सकते, आगे बीएसएफ वालों की फायरिंग चल रही है, गोली वोली लग जाएगी तुम्हें।
सो हमें आगे जाने नहीं दिया गया। प्रूव करने से ज्यादा इम्पोर्टेंट मेरी जान है भाई।
कोई बात नहीं कृष्णा, हमने मान लिया तेरे अंदर कुछ नहीं है, मत प्रूव करे।
ऐसे कैसे मान लिया?
अरे वो खाई में तूने धक्का नहीं दिया ना हमें, अगर तेरे अंदर कुछ होता तो धक्का दे देती।
ओ ओके ओके। फिर उसके बाद हमने पहाड़ पे थोड़ी मस्ती करी और थोड़ा सा ट्राई किया वो गुफा को ढूंढने का। गुफा तो मिली नहीं, बट हमें सांप मिल गया। अरे कोई नहीं, बस से चले जाएंगे दूसरे शहर के महल, वैसे भी खजाना वजाना तो बचा नहीं होगा अभी। हाँ पहले ही अंग्रेज लूट के चले गए, कहाँ ही बचा होगा, छोड़ो। फिर हमने थोड़ा और टाइम पास करा और जब तक वो कपल्स लोग और वो लड़के लोग सब चले गए थे पहाड़ से, इसका मतलब जानते हो, अब हम तालाब में मस्ती करेंगे। फिर थोड़े टाइम बाद जब हम उस तालाब में पैर डाल के बैठे थे, मैं लिटरली बता रही हूँ, हमने किसी के रोने की आवाज़ सुनी। हम हंसते हंसते चुप हो गए और एकदम सन्नाटा छा गया वहाँ पर। अरे देखो सुनाई दे रहा क्या वहाँ पे कोई रो रहा है? अपने को जाकर देखना चाहिए यार। कहाँ गए सब जने, मेरे को छोड़ के चले गए तुम लोग? नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं हुआ था, अगर मुझे छोड़ के चले जाते ना ये लोग तो मुझे वही किडनी अटैक आ जाता। बट सही में वो लोग बहुत डर गए थे और मैंने उन लोगों को बोला था कि हमें वहाँ पर जाकर देखना चाहिए कि ऐसी आवाज़ क्यों आ रही है, पता नहीं किस बात की चुल मची है मुझे। मुझे इन सब चीज़ों में बहुत इंटरेस्ट आता है। हम लोग फटाफट से वहाँ से भागे और जैसे जैसे हम भाग रहे थे वो आवाज़ और तेज होते जा रही थी, लेकिन हम वहाँ से भाग निकले और सब भगवान का नाम ले रहे थे। इतना भगवान को कभी याद नहीं किया था जितना उस दिन याद किया। और उस दिन के दो तीन दिन बाद ही ऐसा सुनने में आया था कि उस तालाब में किसी की डेथ हो गई और काफ़ी लोग उस तालाब में डूब के मरे। उसके बाद हम कभी नहीं गए वहाँ पर। और ये मैं अभी अकेले में रिकॉर्ड कर रही हूँ, भले ही मुझे इन सब चीज़ों में इंटरेस्ट आता है बट मेरी फटा रही है। और ऐसी स्टोरीज लाती रहूँगी मैं जिन पर मुझे एनिमेशन करने में आलसी आएगी। तो ठीक है, टाटा बाय बाय। और तुम लोग मुझे बहुत सारे कमेंट्स करके बोल रहे हो कि हॉरर स्कूल का सेकंड पार्ट ला दो, हॉरर स्कूल का सेकंड पार्ट कब लाओगे। तो स्टोरी तो रेडी है बट उस पर व्यूज़ तो आ ही नहीं रहे, तो फिर मैं क्यों ही लाऊं। और मुझे नहीं अच्छा लगता कि किसी वीडियो पे मैं इतनी मेहनत करूँ और उस पर व्यूज़ ना आए। तो उस पार्ट पे जब एक लाख व्यू हो जाएंगे ना, जब मैं उसका सेकंड पार्ट ले आऊँगी पक्का। And yes, also subscribe to my vlogging channel, it's Krishi करके एक जाओ सर्च करो।
सर्च करो क्या मैंने कमेंट में पिन कर दूँगी। ओके ठीक है, बाय।